हेलो एवरीवन, जय हिंद। जल्दी से फटाफट से कनेक्ट हो जाइए क्योंकि आज यहाँ पर करंट अफेयर की क्विज की सेशन जो है मैं फिर से लेकर के आ चुका हूँ आप सभी के लिए। और यहाँ पर जो है बेसिकली जो करंट अफेयर जो मैं हर दिन लेकर के आता हूँ, daily current affairs जो क्विज लेकर के आता हूँ, वो मैं आज फिर से लेकर के आ चुका हूँ। 20 जनवरी है आज और शाम के 8 बज चुके हैं। तो जितने बच्चे हैं जल्दी से फटाफट से कनेक्ट हो जाइए ताकि यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट सेशन है उसको हम लोग शुरू कर सकें। तो जल्दी से फटाफट से जितने बच्चे कनेक्ट होते जाइए। और यहाँ पर जो जितने भी क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूँ, अगर आप Indian army, navy, airforce, SSC GD या फिर किसी भी डिफेंस जॉब, बैंकिंग हो, रेलवे हो या फिर कोई सा भी जॉब हो, आप अगर किसी भी जॉब की प्रिपरेशन करते हो तो करंट अफेयर एक ऐसा पोर्शन होता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, लगभग सारे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन होता है, काफ़ी सारा यहाँ पे क्वेश्चन हम लेकर के आते हैं हर शाम हर दिन। और यहाँ पर जो है बेसिकली सारे क्वेश्चन क्विज के तौर पे होते हैं, तो आप बिल्कुल पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं हर एक क्वेश्चन में और अपना आंसर भी दे सकते हैं। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि मैं हूं दीपेश और आप सभी का स्वागत है army and government tayari चैनल में, जो कि अनअकैडमी का एक पार्ट है। और अगर आप Indian army, navy, airforce, banking, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर के साथ में। जब भी आप अपना अनअकैडमी में Subscription ले तो आप जो है DRS10 कोड का यूज जरूर करें। आपको यहाँ पर जो है 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप इस कोड को यूज करते हैं। DRS10 जब भी आप यूज करेंगे बेसिकली आपको यहाँ पर जो है 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा जो भी आप कोर्स के लिए एनरोल करते हैं। तो तो जितने बच्चे यहाँ पे जुड़े हैं जल्दी से जो है अपने ये जो सेशन है इसको जल्दी से शेयर कर दीजिए। जितने भी आपके ग्रुप्स हैं जल्दी से फटाफट से शेयर कर कर दें ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं वो भी जुड़ सके और बहुत सारा इन्फॉर्मेशन, बहुत सारा नॉलेज यहाँ से ले सके। तो चलिए इस सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं, बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जो है आ, आ चुके हैं। सभी को एक बार यहाँ पर जो है जय हिंद, जितने बच्चे सभी को जय हिंद। चलिए यहाँ पर जो है आज का सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 है और क्वेश्चन है the traditional festival of Sangkran was celebrated in several parts of which city in January 2021। तो यहाँ पर जो है जनवरी के महीने में जो एक ट्रेडिशनल फेस्टिवल है, त्यौहार है सकरेन, वो किस शहर में जो है मनाया गया है आपको बताना है। ऑप्शन है कोलकाता, काठमांडू, ढाका या फिर केरला। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। और जितने क्वेश्चन है बिल्कुल आप हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे सकते हैं। लगभग 10 सेकंड का टाइम आपको हर एक क्वेश्चन में मिल जाता है। तो फटाफट से अपना आंसर जो है कमेंट करते जाएं जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। जब भी आप अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर के साथ अपना option A B C D जो है जरूर से लिखे, क्वेश्चन नंबर आप जरूर से लिखे अपने हर एक आंसर में। चलिए तो देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं, किस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर निकल के आता है। तो फटाफट से जितने बच्चे हैं अपना आंसर देते जाएं।
और एक बच्चे का यहाँ पे कहना है कि SSC GD के लिए तो बिल्कुल ये सभी जितने भी एग्जामिनेशन है सभी में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। current affairs सभी में पूछा जाता है, चाहे आप इंडियन Army हो, डिफेंस हो, SSC GD हो या फिर आपका जो भी कह सकते हैं कि अगर आप जॉब में जाएंगे सभी में जो है current affairs पूछा जाता है, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली डिफेंस के लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी भी क्षेत्र में जाते हैं तो। चलिए तो फटाफट से बहुत सारे बच्चों जो है अपना आंसर देते जाएं। बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। देखते हैं किस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर आता है, कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। तो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं और जो भी आपको आंसर सही लगता है बिल्कुल अपना आंसर आप हर एक क्वेश्चन में देते जाएं। चलिए तो सही आंसर जो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, ढाका यहाँ पे सही आंसर है। सबसे पहले सुजाता ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन यहाँ पर सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो यहाँ पर देखेंगे तो ये एक ट्रेडिशनल फेस्टिवल है सेक्रेन, जो कि यहाँ पर ढाका के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है। और अगर आप देखेंगे तो इसमें जो पतंग है वो यहाँ पर जो उड़ाया जाता है उसका कंपटीशन वगैरह यहाँ पर जो है होता है। इसके अलावे उसके साथ ही साथ यहाँ पर विंटर के एक फेस्टिवल भी इसमें मनाया जाता है, जिसमें यहाँ पर जो राइस केक है उसको यहाँ पर बेसिकली जो है यहाँ पर खाने का प्रतियोगिता वगैरह इसमें भी चलता है। और अगर आप देखेंगे तो ये सदियों से चला आ रहा है, बहुत सालों से ये चला आ रहा है। ये जो बांग्लादेश के अंदर जो है बेसिकली ये सेलिब्रेट होता है ये फेस्टिवल। बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन है यहाँ पर, which bank has launch the wellness theme credit card. तो किस बैंक ने अभी जो है यहाँ पर वेलनेस थीम क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है? ऑप्शन है Yes bank, HDFC bank, SBI या फिर देना बैंक। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से। तो बिल्कुल अपना आंसर आप दे सकते हैं जल्दी से, जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। जितने बच्चे कनेक्टेड है आप बिल्कुल अपना आंसर दे सकते हैं। आपका आंसर सही होगा या फिर गलत होगा इससे आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो भी आंसर यहाँ पर सही होगा वो मैं आपको बताऊंगा डिटेल के साथ में। तो अगर आपका आंसर गलत भी होता है तो भी आप यहाँ पे सीखने के लिए आए हैं, अगर आपका आंसर सही भी होता है तो भी आप यहाँ पे सीख रहे हैं। तो बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। चलिए तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है और बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, लेकिन याद रहे जितने बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं जब भी आप अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर जरूर से दे। बिना क्वेश्चन नंबर के अगर आप अपना आंसर देते हैं तो बिल्कुल ये पता नहीं चल पाएगा कि आपने किस क्वेश्चन का सबसे पहले सही आंसर दिया है। तो इसलिए आप जब भी अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर जरूर से लिखे ताकि पता चल सके कि आपने सबसे पहले कौन सा आंसर दिया है। चलिए तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, यस बैंक यहाँ पे सही आंसर है। विपुल ने सबसे पहले सही आंसर दिया है।
और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। यहाँ पर देखेंगे तो यस बैंक ने अभी Aditya Birla wellness private limited के साथ यहाँ पे साझेदारी पार्टनरशिप किया है और इसके अलावा यहाँ पर जो है ये यस बैंक वेलनेस और इसके अलावा Yes Bank wellness plus credit card जो है यहाँ पर लॉन्च करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थ्री है, which of the following will achieve net zero emission by 2040 and is targeting the reduction of absolute greenhouse gas emission across its value chain by more than 40% by decade end. तो यहाँ पर जो है किस, अ, कह सकते हैं किसने जो है यहाँ पर या फिर बेसिकली किस कंपनी ने जो है कहा है कि यहाँ पर 2040 तक जो है उनका यहाँ पर टारगेट है कि जो, अ, जो इमिशन है वो 0% हो जाएगा, यानी जो ग्रीन हाउस गैस है वो पूरा खत्म हो जाएगा। इसके अलावे, अ, डेकाड के एंड तक यानी कि दशक के एंड तक जो है उनका 40% जो कह सकते हैं ग्रीन हाउस गैस है वो भी यहाँ पर कम करने का प्लान है। तो ऑप्शन है पेप्सिको, फ्रीटो ले, सेवन अप या फिर माउंटेन ड्यू। तो किसने ये कहा है कि वो अपना कह सकते हैं कि इसे खत्म करेगा ग्रीन हाउस गैस को, तो आपको बताना है यहाँ पे सही आंसर। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है, बहुत सारे बच्चों का अभी भी आंसर आ रहा है। तो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट करके दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। चलिए, तो सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा यहाँ पर, पेप्सिको यहाँ पर सही आंसर है। सबसे पहले चमन ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो यहाँ पर जो पेप्सिको कंपनी है बेसिकली, अ, इन्होंने कहा है कि ये जो अपना ग्रीन हाउस गैस है उसको यहाँ पर जो है पूरा खत्म कर देंगे, नेट जीरो इमिशन हो जाएगा 2040 तक। इसके अलावा जो यहाँ पर कहा गया है कि 40% से ज़्यादा जो ग्रीन हाउस गैस है उसको यहाँ पर जो है कम किया जाएगा डेकाड एंड, यानी कि बेसिकली 2030 तक यहाँ पर कहा गया है, 10 साल के अंदर यहाँ पर कहा गया है, तो 2030 तक कह सकते हैं। और यहाँ पर जो पेरिस एग्रीमेंट है उसके एक दशक पहले ये कंप्लीट करने का यहाँ पर जो है टारगेट इनका रखा गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 की। और क्वेश्चन है यहाँ पर, which state has won the best state award at the second edition of the J-, uh, Janaagraha City Governance Award। तो जनाग्रह, जनाग्रह सिटी गवर्नेंस अवार्ड का यहाँ पे दूसरा संस्करण था। इसमें जो है किस राज्य को बेस्ट, अ, अ, स्टेट अवार्ड के तौर पर सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन है गुजरात, छत्तीसगढ़, उड़ीसा या फिर झारखंड। चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर बताना है फटाफट से।
तो चलिए देखते हैं कि इस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर आता है, कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं जो भी आपको आंसर सही लग रहा हो। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है। जितने बच्चे अपना आंसर देते हैं जरूर से आप क्वेश्चन नंबर के साथ अपना आंसर दें ताकि पता चल सके कि आपने सबसे पहले किस क्वेश्चन का आंसर दिया है। तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर से मेंशन करें हर बार। चलिए, सही आंसर जो है इसका ऑप्शन सी होगा, ओडिशा यहाँ पर सही आंसर है। सबसे पहले जो यहाँ पर बिमल ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। यहाँ पर ओडिशा जो है इसको अभी बेस्ट स्टेट, स्टेट यानी कि अगर सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो बेस्ट सिविक एजेंसी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। इंदौर, इंदौर में यहाँ पे इंटीग्रेटेड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, इसको यहाँ पर देखते हुए जो है इसे बेस्ट म्युनिसिपैलिटी का भी अवार्ड इसको मिला है, जो कि जगन्नाग्रा सिटी गवर्नेंस अवार्ड के अंदर आपको यहाँ पर जो है इनको दिया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की, और क्वेश्चन है यहाँ पर Which of the following has signed an MOU with the Petroleum Conservation Research Association to distribute energy efficiency PNG based cook stove? तो यहाँ पर जो energy efficiency PNG based cook stove है उसको यहाँ पर वितरण करने के लिए, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए किसने जो है अभी पेट्रोल कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन के साथ में यहाँ पे साझेदारी या फिर कह सकते हैं एमओयू साइन किया है। ऑप्शन है एनटीपीसी लिमिटेड, डीआरडीओ, ईईएसएल या फिर आईआरईडीए लिमिटेड। चार ऑप्शन है, आपको बताना है सही आंसर कौन सा होगा। चलिए तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं और जब भी आप अपना आंसर दें तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर से मेंशन करें हर एक क्वेश्चन में जब भी आप अपना आंसर देते हैं, ताकि पता चल सके कि आपने सबसे पहले किस क्वेश्चन का आंसर दिया है। और जितने बच्चे कनेक्टेड है बिल्कुल अपना आंसर जो है आ, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे, क्योंकि अगर आप यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होगा। अगर आपका आंसर गलत भी होता है तो आपको यहाँ पर डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो भी आंसर सही होता है वो मैं आपको बताता हूँ डिटेल के साथ में। तो इसलिए मैं बार बार रिपीट करता हूँ कि आप सभी बच्चे हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर दे, जरूर दें। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे चुके हैं। बात करते हैं इसके सही आंसर की, तो सही आंसर ऑप्शन सी होगा, ईईएसएल यहाँ पर सही आंसर है। और सबसे पहले विनय ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। यहाँ पर जो ईईएसएल यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड है, इन्होंने अभी एमओयू साइन कर लिया है पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन के साथ में, ताकि जो energy efficiency PNG based cook stove है उसको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट यानी बांटा जा सके। और ये एफिशिएंसी कह सकते हैं energy efficiency PNG cook stove जो है यहाँ पर बेसिकली ये जो है इम्प्लीमेंट किया जाएगा, इसे शुरू किया जाएगा पैन इंडिया के बेसिस के ऊपर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की, और क्वेश्चन है यहाँ पर the New Zealand women's cricketer Sophie Devine holds the record for the fastest century in the in how many balls in T twenty. तो अभी जो है यहाँ पर कह सकते हैं जो यहाँ पर न्यूजीलैंड की महिला क्रिकेटर है या फिर महिला खिलाड़ी जो है सोफिया डिवाइन, उन्होंने जो है यहाँ पर टी ट्वेंटी में, यानी कि जो यहाँ पर टी ट्वेंटी होता है उसमें सबसे ज़्यादा जो कह सकते हैं सबसे जो रिकॉर्ड बनाया अभी सेंचुरी यानी कि सौ रन मारने में। तो कितने बॉल पे इन्होंने मारा है आपको बताना है। ऑप्शन है thirty one, thirty two, thirty six या फिर थर्टी। तो कितने बॉल पे मारा है आपको बताना है फटाफट से, जो भी आपको आंसर सही लग रहा है बिल्कुल जल्दी से अपना आंसर देते जाएं। और बिल्कुल जितने बच्चे कनेक्टेड है अपना आंसर आप दे सकते हैं। और यहाँ पे मैं बार बार कहता हूँ कि आप जितने बच्चे अपना आंसर जो दे रहे हैं बिल्कुल अपना आंसर दें। आपको यहाँ पे जितने क्वेश्चन यहाँ पे मैं लेकर के आता हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और current affairs जो क्विज लेकर के आता हूँ, क्विज का मतलब ये होता है कि आप पार्टिसिपेट करें और क्विज का काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है। अगर आप अपने एग्जामिनेशन में जाएंगे तो वहाँ पर भी बिल्कुल इसी पैटर्न से आपको आंसर जो है क्वेश्चन वहाँ पे मिलेंगे, ऑप्शंस भी बिल्कुल चार वहाँ पे मिलते हैं। तो इसलिए आप यहाँ पर पार्टिसिपेट करें। अगर आप यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे तो आपके जो दिमाग है उसके अंदर वो क्वेश्चन रहेगा, आपके ब्रेन के अंदर क्वेश्चन रहेगा और एग्जामिनेशन में गलती होने का चांसेस काफ़ी कम हो जाता है क्योंकि क्वेश्चन आपको बेसिकली याद हो जाता है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप सभी बच्चे जो है हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट जरूर से करें। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर सी होगा, थर्टी सिक्स यहाँ पर सही आंसर है। और सबसे पहले जो यहाँ पर बिमल ने सही आंसर दिया है, जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो यहाँ पर कह सकते हैं न्यूजीलैंड की यहाँ पर महिला क्रिकेटर यानी फीमेल क्रिकेटर है सोफी डिवाइन, इन्होंने जो है शतक मारा है, सबसे तेज शतक मारा है, सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी बनाया है टी ट्वेंटी के अंदर मात्र छत्तीस बॉल में यानी थर्टी सिक्स बॉल के अंदर। बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पर, और क्वेश्चन है basically which country won the presidency of the UN human right council in January 2021। तो अभी जो है जनवरी के महीने में यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल की जो प्रेसिडेंसी है उसको किस देश ने जीता है? ऑप्शन है समोआ, टोंगा, उज्बेकिस्तान या फिर फिजी। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो।
चलिए तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं, जो भी आपको आंसर सही लगता हो, जो भी आपको पता हो, बिल्कुल अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। बहुत सारे बच्चे जो अपना आंसर दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चों का आंसर सही भी हो रहा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका आंसर गलत भी हो जा रहा है, लेकिन फिर भी वो अपना आंसर दे रहे हैं। तो बिल्कुल अपना आंसर देते रहें, क्योंकि जो भी आंसर सही होता है वो तो मैं बेसिकली आपको बताता ही हूँ डिटेल के साथ में, लेकिन अगर आप यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको बेनिफिट तो मिलेगा ही, आपको यहाँ पर जो एग्जामिनेशन में गलती होने का चांसेस भी कम होगा, प्लस जो आपको इन्फॉर्मेशन है वो तो मैं आपको दूंगा ही डिटेल के साथ में। तो बिल्कुल अपना आंसर देते जाएं, क्विज है, पार्टिसिपेट करते जाएं। चलिए तो बहुत सारे बच्चों का आंसर इस बार आ चुका है और देखते हैं सबसे पहले सही आंसर किस बच्चे ने दिया है। चलिए तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पर फिजी यहाँ पर सही हो जाएगा। सबसे पहले चमन ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो यहाँ पर फिजी ने अभी यहाँ पर जीत लिया है। ये जो यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल यहाँ पर जो हुआ था पंद्रह जनवरी को, इसकी प्रेसिडेंसी जो है इन्होंने अभी जीत लिया है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की, और क्वेश्चन है यहाँ पर who has developed India's first indigenous machine pistol ASMI। तो किसने जो है अभी यहाँ पर भारत का पहला स्वदेशी मशीन पिस्टल ASMI जो है यहाँ पर बनाया है, डेवलप किया है। ऑप्शन है Indian army and DRDO, Indian army and IIT Delhi, DRDO and BSF या फिर बीएसएफ एंड इंडियन Army. तो किसने बनाया है यहाँ पर आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए तो बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, जल्दी से आप भी अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए तो बात करते हैं इसके सही आंसर की और किस बच्चे ने सबसे पहले सही आंसर दिया है वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो ए है, इंडियन Army एंड डीआरडीओ, वो सही हो जाएगा। सबसे पहले सुनील ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। और यहाँ पर बेसिकली अगर आप देखेंगे तो ये जो जो डीआरडीओ है basically defence research and development organisation, और इसके अलावा इंडियन Army ने मिल करके यहाँ पर जो है वो भारत का पहला यहाँ पर इंडिजीनस यानी स्वदेशी nine M M machine pistol जिसका नाम ASMI है, इसको यहाँ पर बनाया है, डेवलप किया है।
आते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 पर, और क्वेश्चन है basically who has been appointed as the new chairman of the Telecom Equipment and Service Export Promotion Council in January 2021। तो अभी जनवरी में जो है यहाँ पे T E, T E P C का यहाँ पर बेसिकली जो यहाँ पर चेयरमैन नियुक्त किया गया है नया, किसको? ऑप्शन है यहाँ पर संजय सेठी, संदीप अग्रवाल, भा, भानिश अग्रवाल या फिर विजय शेखर शर्मा। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। चार ऑप्शन है यहाँ पर, बिल्कुल अपना आंसर दे सकते हैं जो भी आपको सही आंसर लगता हो। तो बिल्कुल जितने बच्चे हैं अपना आंसर आप जरूर से दें, और जितने बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे अभी भी ऐसे हैं जो अपना आंसर तो दे रहे हैं लेकिन बिना क्वेश्चन नंबर के दे रहे हैं, तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए सही आंसर जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, संदीप अग्रवाल यहाँ पे सही आंसर है। सबसे पहले जो आंसर यहाँ पे बिमल ने दिया है, और जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आप सभी का भी आंसर यहाँ पे सही होगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे डिटेल में तो संदीप अग्रवाल जो है यहाँ पर इनको अभी टीईपीसी यानी telecom equipment and service export promotion council का चेयरमैन यानी यहाँ पर जो है बेसिकली चेयरमैन बनाया गया है। ये जो है पहले संदीप अग्रवाल जो है वो एमडी कह सकते हैं पारामाउंट कम्युनिकेशन लिमिटेड के थे, और अभी जो है ये श्यामल घोष को यहाँ पर कह सकते हैं रिप्लेस करेंगे और अब जो है ये टीईपीसी के यहाँ पर चेयरमैन बन जाएंगे। बात करते हैं वहीं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 की, और क्वेश्चन है यहाँ पर who has been appointed as the CEO and MD of Aviva India. तो एविवा इंडिया के नए सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया है आपको बताना है। ऑप्शन है यहाँ पर अमित मलिक, साकेत सूरी, त्रिवर बुल या फिर करणवीर सिंह। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से। चलिए तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल अपना आंसर देते जाएं, हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट करें और जो भी आपको आंसर सही लगता हो अपना आंसर दें। क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें जब भी आप अपना आंसर देते हैं। तो चलिए तो सही आंसर जो है इसका हो जाएगा, बेसिकली मैं बताना चलूँ तो इसका सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर ए है अमित मलिक, वो यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर सबसे पहले जो है सुजाता ने जो है यहाँ पर जो आंसर दिया है वो यहाँ पर सबसे पहले सही होगा। और जिन बच्चों का ऑप्शन यहाँ पर ए है, बिल्कुल आप सभी का आंसर यहाँ पर सही है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अमित मलिक को अभी यहाँ पर अपॉइंट किया गया है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के तौर पर और मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर एविवा इंडिया का। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है और क्वेश्चन है basically Joe Biden has named whom as testing adviser in his COVID nineteen response team. तो अभी जो बिडेन ने अपने कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स टीम में किसे जो है टेस्टिंग एडवाइजर के तौर पर नामित किया है? ऑप्शन है विनोद खोसला, बॉबी जिंदल, अजीत पई या फिर विदुर शर्मा। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से। तो बिल्कुल अपना आंसर आप दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर चार ऑप्शन है और जो भी आपको आंसर सही लगता हो बिल्कुल फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। तो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। जब भी आप अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर से लिखें। और चलिए बात करते हैं इसके सही आंसर की। तो सही आंसर जो है इसका ऑप्शन डी जो है विदुर शर्मा, वो यहाँ पर सही हो जाएगा। और सबसे पहले जो आंसर दिया है वो दिया है इस बार सुजाता ने। और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। अगर आप देखेंगे तो जो बिडेन ने अभी जो है यहाँ पर विदुर शर्मा को अभी यहाँ पर जो है अपना टेस्टिंग एडवाइजर यहाँ पर कह सकते हैं नामित किया है कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स टीम के अंदर। और ये बेसिकली अभी जो है यहाँ पर Indian American health policy expert भी है। इसके अलावा ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो है यहाँ पर विदुर शर्मा जो है वो हेल्थ पॉलिसी एडवाइजर के तौर पर जो है कह सकते हैं वर्क कर चुके हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। और क्वेश्चन है यहाँ पर who has resigned from the post of the president of the Supreme Court Bar Association of India। तो किसने जो है अभी Supreme Court Bar Association of India के जो प्रेसिडेंट पद से यहाँ पर इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शन है दुष्यंत ए दावे, राम जेठमलानी, पी पर, परमेश्वर राव या फिर अशोक कुमार सेन। चार ऑप्शन है, सही फटाफट से।
चलिए, तो यहाँ पे थोड़ा नेटवर्क इशू है, फिर से यहाँ पर नेटवर्क इशू आ गया है, जिसके कारण यहाँ पर हो सकता है आपको वीडियोस जो है रुक कर दिख रही होगी या फिर जो है यहाँ पर आवाज़ क्लियर नहीं आ रही होगी, तो इसके लिए जो है यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पे परेशानी हो सकता है। लेकिन फिर भी अगर आपको आवाज़ हमारी क्लियर आ रही है तो यहाँ पर जो है इसका सही आंसर आपको बताना है। देखते हैं यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है, सही आंसर किस बच्चे का सबसे पहले आया है वो भी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर है बेसिकली मैं बताता चलूँ तो ऑप्शन यहाँ पर जो ए होगा, यहाँ पर दुष्यंत ए दावे, वो यहाँ पर सही होगा। सबसे पहले जो यहाँ पर सही आंसर दिया है वो सुजाता ने दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आप सभी का भी आंसर यहाँ पर सही है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है उसके ये प्रेसिडेंट थे दुष्यंत दावे और इन्होंने अभी अपने पोस्ट से यहाँ पर इस्तीफा या फिर रिजाइन दे दिया है, रेजिग्नेशन कर दिया है। चलिए तो बात करते हैं अब हम लोग अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन यहाँ पे the fifty first international film festival of India has conferred Biswajit Chatterjee with the Indian Personality of Year Award. This award will be presented to him in which month? तो यहाँ पर बेसिकली जो विश्वजीत चटर्जी है उनको यहाँ पर अभी जो है Indian personality of the year award से यहाँ पर कह सकते हैं सम्मानित किया गया है फिफ्टी फर्स्ट इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में। तो ये अवार्ड उनको कब मिलेगा आपको बताना है। ऑप्शन है फरवरी 2021, मार्च 2021, अप्रैल 2021 या फिर मई 2021। तो चार ऑप्शन है, किस महीने मिलेगा उनको आपको बताना है जल्दी से फटाफट से। तो देखते हैं इस बार कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं, कितने बच्चों का सही आंसर निकल के आता है। तो जितने बच्चे अपना आंसर जरूर से फटाफट से देते जाएं जो भी आपको आंसर सही लगता हो। चलिए तो यहाँ पे जो है सही आंसर बेसिकली मैं बताता चलूँ तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो ऑप्शन बी है, मार्च यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन वो सही होगा। और सबसे पहले यहाँ पे विष्णु ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। अगर आप देखेंगे तो fifty first international film festival जो है इंडिया का यहाँ पर बेसिकली अब वो जो है यहाँ पर उन्होंने उसमें जो है यहाँ पर विश्वजीत चटर्जी को यहाँ पर सम्मानित किया गया है। और विश्वजीत चटर्जी जो है एक वेटरन एक्टर है बेसिकली, हिंदी और बंगाली सिनेमा प्रोड्यूसर भी है ये। तो इनको अभी यहाँ पर जो है कह सकते हैं Indian personality of the year award से सम्मानित किया गया है। और ये जो अवार्ड है इनको नेशनल फिल्म अवार्ड जो होगा जब मार्च में, तो उनको यहाँ पर ये दिया जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है who has become the CEO of Intel company. तो इंटेल कंपनी के नए सीईओ कौन बने हैं? ऑप्शन है जोनाथन गिल, दीपक कुमार, बॉब श्वान या फिर पैट गेलसिंगर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं, जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो बिल्कुल आप अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए तो यहाँ पे जो है बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है और सही आंसर जो यहाँ पर ऑप्शन जो डी होगा, पैथ गिल सिंगर यहाँ पे सही आंसर है। सबसे पहले ऋषभ ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो यहाँ पर इंटेल के यहाँ पर कह सकते हैं जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उन्होंने अभी 40 वर्षीय यहाँ पर जो पैट गिल सिंगर है उनको अपना जो है यहाँ पर नया सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है चुना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 है यहाँ पर बेसिकली, और क्वेश्चन है with which of the following has Asian Development Bank formed a new clean and sustainable ocean partnership. तो अभी जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किसके साथ मिलकर के यहाँ पर जो है एक नया new clean and sustainable ocean partnership अब बेसिकली बनाया है। ऑप्शन है European Investment Bank, Bank of International Settlement, World Bank या फिर यूरोपियन सेंट्रल बैंक। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है फटाफट से। चलिए तो बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, जल्दी से आप भी अपना आंसर दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बात कर लेते हैं इसके सही आंसर की। तो किस बच्चे ने सही आंसर आता आया है, किस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर आया है वो भी यहाँ पे हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो अपना आंसर दे चुके हैं, जो भी अपना आंसर दे, कुछ बच्चे अभी भी हैं जो बिना क्वेश्चन के अपना आंसर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें ताकि पता चल सके कि आपने किस क्वेश्चन का सबसे पहले सही आंसर दिया है। तो सही आंसर जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा option A, European Investment Bank यहाँ पे सही आंसर है। और अगर आप देखेंगे तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने जो है यहाँ पर यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ मिलकर के यहाँ पर जो एक new clean and sustainable ocean partnership है वहाँ पर इसको अभी बनाया है। और ये जो है एशिया और जो इसका एशिया एंड द पैसिफिक है उसको ये सपोर्ट करेगा। बेसिकली जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको यहाँ पर पूरा करने में, और जो पेरिस एग्रीमेंट का यहाँ पर क्लाइमेट गोल है उसको यहाँ पर आ, कह सकते हैं उसको ये भी हेल्प करेगा उन सारे देशों को उसको अचीव करने में। बात करते हैं वहीं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 की। और क्वेश्चन है यहाँ पर which of the following organization has introduced the flagship initiative liberalized MSME AEO package scheme. तो किसने जो है, किस संगठन ने अभी जो है यहाँ पर बेसिकली जो liberalise M S M E A U package scheme है उसको यहाँ पर लाया है या फिर इंट्रोड्यूस किया है? ऑप्शन है सीबीआईसी, ओएनजीसी, नीति आयोग या फिर मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। देखते हैं इसमें किस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर आता है, कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। तो फटाफट से अपना आंसर आप देते जाएं और जब भी अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें। हर एक क्वेश्चन में जब भी आप अपना आंसर, कोई भी क्वेश्चन का आंसर देते क्वेश्चन नंबर के साथ अपना आंसर दे, ताकि पता चल सके आपने सबसे पहले किस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। बात करते हैं सही आंसर की। ऑप्शन ए यहाँ पर सीबीआईसी सही आंसर होगा। विष्णु ने सबसे पहले सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो सीबीआईसी ने यहाँ पर अभी जो यहाँ पर एईओ यानी ऑथराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर जो है ये पैकेज लाया है यहाँ पर एमएसएमई के लिए। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 की। क्वेश्चन नंबर 17 है, in January 2021 AstraZeneca COVID-19 vaccine has become the first vaccine against novel coronavirus to get approval for emergency use in which country? तो अभी यहाँ पर जो एस्ट्राजेनिका जो कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है उसका यहाँ पर जो है उसको अभी यहाँ पर कह सकते हैं पहला जो वैक्सीन है उसको मंजूरी मिला है उस देश के अंदर यहाँ पर आपातकालीन यानी इमरजेंसी यूज करने के लिए। तो कौन सा वो देश है जिसने अभी मंजूरी दिया है? पाकिस्तान, भूटान, बांग्लादेश या फिर म्यांमार। चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर बताना है। चलिए तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं और क्वेश्चन जब भी अपना आंसर दे तो क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए तो सही आंसर जो है इसका ऑप्शन ए जो है यहाँ पर पाकिस्तान, वो यहाँ पर सही हो जाएगा। और सबसे पहले जो यहाँ पर दिया है आंसर संदीप ने दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एस्ट्राजेनिका यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है वो ऐसी वैक्स पहली वैक्सीन है जिसको यहाँ पर मंजूरी मिली है पाकिस्तान के अंदर। यानी कि इससे पहले यहाँ पर कोई भी जो कह सकते हैं इमरजेंसी यूज के लिए किसी को भी टीकाकरण की मंजूरी नहीं मिली थी। अभी एस्ट्राजेनिका मिल गया है इसको मंजूरी। कौन मंजूरी दिया ये भी पूछ सकता है, तो drug regulatory authority of Pakistan यानी कि डी आर ए पी ने यहाँ पर इसको मंजूरी दिया है एस्ट्राजेनेका कोविड वैक्सीन को। दो फेज में यहाँ पर कह दो कैटेगरी को यहाँ पर जो पहला फेज में यहाँ पर कह सकते हैं जो टीकाकरण है वो किया जाएगा, जिसमें पहले जो यहाँ पर फ्रंटलाइन वर्कर को यहाँ पर टीका लगाया जाएगा, वैक्सीन लगाया जाएगा, और जो पैंसठ साल यानी सिक्सटी फाइव ईयर से ऊपर के एज के हैं उनको यहाँ पर जो है कह सकते हैं बेसिकली जो टीका है वो लगाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है। क्वेश्चन है the CARE lowered the centre's fiscal deficit projection to how many percent of GDP. तो अभी केयर ने जो है यहाँ पर बेसिकली जो हमारे देश, जो हमारा देश का यहाँ पर फिजिकल डेफिसिट प्रोजेक्शन है उसको यहाँ पर बेसिकली कम किया है कितने प्रतिशत जीडीपी के। ऑप्शन है ten percent, eight point five percent, seven point eight percent या फिर नाइन परसेंट। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। और बिल्कुल जब भी आप अपना आंसर दे, हर एक क्वेश्चन में अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अपना आंसर तो दे रहे हैं लेकिन बिना क्वेश्चन नंबर के साथ में, तो अगर बिना क्वेश्चन नंबर के आप देंगे तो बिल्कुल पता नहीं चल पाएगा कि आपने किस क्वेश्चन का सबसे पहले सही आंसर दिया है। चलिए, तो यहाँ पे जो है बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। सही आंसर की मैं बात करूँ तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पर वो यहाँ पर सही हो जाएगा, 7.8% सही आंसर है। सबसे पहले विनय ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो केयर रेटिंग जो यहाँ पर बेसिकली उन्होंने अभी रिवाइज किया है, फिर से यहाँ पे लाया गया है, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए जो है यहाँ पर सेंटर का जो फिजिकल डेफिसिट होगा वो जीडीपी का 7.8 जो है यहाँ पर बेसिकली ये होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 की, और क्वेश्चन यहाँ पर in January 2021 Amresh Kumar Chaudhary has been awarded which of the following. तो अभी अमरेश कुमार चौधरी को यहाँ पर कौन सा अवार्ड से सम्मानित किया गया आपको बताना है। ऑप्शन है पर Parakram Padak, Sangram medal, president's home guard and civil defence medal for gallantry या फिर chief of army staff commendation. चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है कौन सा अवार्ड मिला है इसे।
चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है। सही आंसर जो यहाँ पर वो होगा option D, chief of army staff command commendation यहाँ पे सही आंसर है। सबसे पहले जो आंसर दिया है वो दिया है यहाँ पर ऋषभ ने, और जिन बच्चों का ऑप्शन यहाँ पर डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बेसिकली जो यहाँ पर आ, ये जो लाया गया है आ, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो आ, कह सकते हैं जो क, कम, जो कमेंडेशन है वो यहाँ पर अमरेश कुमार को दिया जाएगा, क्योंकि इन्होंने जो है यहाँ पर कह सकते हैं जो आर्म फोर्सेज है कोविड नाइन्टीन के अंदर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया है, तो इसलिए इन्हें जो है सम्मानित किया जाएगा इस अवार्ड से। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। क्वेश्चन यहाँ पे which bank has been tied up with fintech Niyo to issue prepaid card to MSME. तो यहाँ पर बेसिकली जो किस बैंक ने जो है यहाँ पर नियो जो कि एक फिनटेक कह सकते हैं कंपनी है उसके साथ यहाँ पे अभी टाई अप किया है ताकि जो एमएसएमई है उसके लिए प्रीपेड कार्ड लेकर के आया जा सके। तो ऑप्शन यहाँ पे H D F C bank, I C I C bank, D B S bank या फिर एस बी आई। चार ऑप्शन है, किसके साथ ये टाई अप हुआ आपको बताना है फटाफट से। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है और वहीं मैं बात कर लेता हूँ इसके सही आंसर की। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका जो ऑप्शन यहाँ पर बी है, बेसिकली आईसीआईसीआई बैंक, वो यहाँ पर सही हो जाएगा। और सबसे पहले जो यहाँ पर सही आंसर दिया है वो यहाँ पर दिया है ऋषभ ने। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो आंसर है ऑप्शन बी यहाँ पर जिन बच्चों का वो भी यहाँ पर सही होगा। आईसीआईसीआई बैंक जो है यहाँ पर और नियो जो है यहाँ पर, इन दोनों ने मिल करके बेसिकली अभी टाई अप किया है और ताकि जो micro small and medium enterprise है उनके लिए यहाँ पर प्रीपेड कार्ड जो है लेकर के आया जा सके। बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 21 की, और क्वेश्चन है who preceded the annual tetra जो technical type training conference held in a hybrid format format at air force station Jalahalli in Bengaluru in January 2021। तो बेसिकली अभी जो यहाँ पे टेट्रा कॉन्फ्रेंस हुआ जो कि यहाँ पर हाइब्रिड फॉर्मेट में हुआ था एयरफोर्स स्टेशन जलहाली के में, तो इसको आपको बताना है कि इसकी जो है अध्यक्षता किसने की है। ऑप्शन है राजेश कुमार, सुरेंद्र कुमार गोटिया, एम एस जी मेनोन या फिर आर डी माथुर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए, तो बहुत से बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है और जितने बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं क्वेश्चन नंबर आप जरूर लिखें। और बात कर लेते हैं इसके सही आंसर की, तो सही आंसर क्या होगा वो भी हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो मैं आपको बताता चलूँ। बेसिकली तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है और सही आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पे आर डी माथुर सही आंसर होगा। कृष्णा ने सबसे पहले सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो जो एनुअल टेट्रा जो यहाँ पर टेक्निकल टाइप ट्रेनिंग है, यहाँ पर जो है इस इस कॉन्फ्रेंस को यहाँ पर जो है किया गया था हाइब्रिड फॉर्मेट के अंदर, जो कि Airforce स्टेशन में हुआ था बेंगलुरु के अंदर। और अगर आप देखेंगे तो इस कॉन्फ्रेंस की जो अध्यक्षता है बेसिकली यहाँ पर जो एयर मार्शल है आर डी माथुर, यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ट्रॉफीज है इसमें दिए जाएंगे टेट्रा स्कूलों को, उसमें अगर आप देखेंगे तो तीन अलग-अलग यहाँ पर कैटेगरी है, फाइटर एयरक्राफ्ट, ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और सिस्टम। बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 की। क्वेश्चन नंबर 22 है, who will the who will be the chief guest of India Republic Day parade 2021। तो अभी जो यहाँ पर यहाँ पर रिपब्लिक डे होने वाला है भारत में, तो उसके चीफ गेस्ट कौन होंगे आपको बताना है। ऑप्शन है शेख हसीना, चंद्रिका प्रसाद संतोखी या फिर बोरिस जॉनसन या फिर नन ऑफ द एबव. चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है। बात करते हैं यहाँ पे कि कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर दे रहे हैं और किस बच्चे का सबसे पहले सही आंसर आता है। तो चलिए यहाँ पे चेक कर लेते हैं। चलिए, तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी जो है यहाँ पर नन ऑफ द एबव सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले सही आंसर जो दिया है वो यहाँ पर दिया है आपका विनय ने, और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो यहाँ पर बेसिकली जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, इन्होंने यहाँ पर साफ साफ कह दिया है कि जो अभी चीफ गेस्ट आने वाले थे यहाँ पर रिपब्लिक डे के दिन, वो अभी को यहाँ पर कोई भी यहाँ पर जो है कह सकते हैं नहीं आने वाले, क्योंकि यहाँ पर जो कोरोना वायरस वगैरह चल रहा है तो उसके कारण जो है बहुत सारे लोग जो अपना प्लान भी था यहाँ पर कैंसिल हो गया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बोरिस जॉनसन यहाँ पे पहले इनको इनविटेशन भेजा गया था और ये आने वाले थे, लेकिन कोविड के कारण ये इन्होंने अभी मना कर दिया। फिर उसके बाद जो सूरीनाम है वहाँ का जो कह सकते हैं उनको यहाँ पर जो चंद्रिका प्रसाद सोलंकी है उनको भेजा गया, वहाँ से भी शायद कंफर्मेशन हुआ था, लेकिन बाद में अभी यहाँ पर बेसिकली जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है उन्होंने यहाँ पे कह दिया कि अभी कोई नहीं आ रहा है चीफ गेस्ट के तौर पर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 की। How many international health and humanitarian groups have established a global Ebola vaccine stockpile in order to secure the outbreak response? तो यहाँ पर जो है अभी कितने international health and humanitarian group ने जो है यहाँ पर ग्लोबल इबोला वैक्सीन स्टॉक पाइल जो है यहाँ पर स्थापित करने के लिए कहा है, ताकि जो महामारी अगर फैलती है तो उसे सुरक्षित हुआ जा सके या फिर उसे बचा जा सके। तो ऑप्शन है दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो कितने यहाँ पर बेसिकली बताना है आपको कितना यहाँ पे इस्टेब्लिश होगा। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, तो फटाफट से आप भी अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए, सही आंसर जो है इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, चार यहाँ पर सही आंसर है। और सबसे पहले विनय ने सही आंसर दिया है, जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो four international health and humanitarian group है, इन्होंने यहाँ पर जो है अभी global Ebola vaccine stockpile स्थापित बेसिकली जो है करेंगे। और यहाँ पर जो आउटब्रेक होगा महामारी से बचने के लिए किया जाएगा, और ताकि यहाँ पर जो है ये एपिडेमिक वगैरह जो है उससे बचा जा सके। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 की। और क्वेश्चन है यहाँ पर, which city has been ranked topped in the fastest growing technology center in the world? तो अभी यहाँ पर आपको बताना है कि किस शहर को यहाँ पर जो है सर्वश्रेष्ठ यहाँ पर कह सकते हैं या फिर टॉप जो है फास्टेस्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजी सेंटर के तौर पर पूरे दुनिया में जो है यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर ऑप्शन है पुणे, बेंगलुरु, चेन्नई या फिर कोलकाता। तो किस शहर को किया गया है आपको बताना है फटाफट से। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर अभी भी आ रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा वो भी हम लोग देख लेते हैं, बात कर लेते हैं इसके सही आंसर की। तो यहाँ पर जो है चलिए, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु यहाँ पे सही आंसर है। और सबसे पहले जो आंसर दिया है वो यहाँ पर मोहित ने दिया है, और जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो बेंगलुरु को जो है यहाँ पर, अ, कह सकते हैं पहला स्थान मिला है फास्टेस्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजी सेंटर के अंदर। इसके अलावा लंदन जो है वो दूसरे नंबर पे यहाँ पर आया है। तो यहाँ पर बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ की। और क्वेश्चन है यहाँ पर, in January 2021 union defence minister Rajnath Singh unveiled driverless metro car for which of the following. तो अभी जो है यहाँ पर बेसिकली देखेंगे तो जो हमारे रक्षा मंत्री है या फिर यूनियन फॉर्म, यूनियन, मिनिस्टर है, डिफेंस यूनियन मिनिस्टर राजनाथ सिंह, इन्होंने जो है अभी ड्राइवरलेस मेट्रो कार का यहाँ पे अनावरण किया है। कहाँ पर? ऑप्शन है यहाँ पर चेन-, Chennai metro, Chennai metropolitan, political region development authority, Mumbai metropolitan region development authority, Kolkata metropolitan region development authority या फिर national capital region planning board. तो किस ने कहाँ पर हुआ है, इसको शुरू किया गया आपको बताना है फटाफट से। चलिए, तो यहाँ पे बहुत से बच्चों ने अपना आंसर दे दिया है। बात कर लेते हैं सही आंसर की। तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पर Mumbai metropolitan region development authority जो है वो सही हो जाएगा। सबसे पहले राहुल ने सही आंसर दिया है। जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। अगर आप देखेंगे तो हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, इन्होंने 15 जनवरी को यहाँ पर ड्राइवरलेस मेट्रो कार का यहाँ पे अनावरण अनवील किया है। और यहाँ पर देखेंगे तो ये जो कार है बेसिकली जो यहाँ पर ये है, ये जो बेसिकली जो मेट्रो है वो 25 किलो वाट जो एसी है उस पावर पे चलेगी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 26 की। What is the theme of the Aero India 2021? तो एरो इंडिया 2021 का क्या थीम है आपको बताना है। ऑप्शन है runway to a billion opportunity, billion opportunity, Aero India या फिर रनवे मोबिलिटी। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर देते जाएं, जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं।
चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। बात कर लेते हैं इसके सही आंसर की, तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पर रनवे टू बिलियन अपॉर्चुनिटी सही आंसर होगा। सबसे पहले विनय ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन यहाँ पर ए है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो यहाँ पर जो थीम है यहाँ पर एरो इंडिया 21 का वो है runway to a billion opportunity. और यहाँ पर देखेंगे तो आत्मनिर्भर भारत का जो यहाँ पर सपना है बेसिकली नरेंद्र मोदी का, उसको देखते हुए इसका यहाँ पर जो है इसको रखा गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 की। Who will be the honored with the Lifetime Achievement Award at 51st International Film Festival of India? तो यहाँ पे जो 51st International Film Festival of India चल रहा है, इसमें किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है फ्रांसिस फोर्ड को, कोपोला, कोपोला, विट्रो, विटोरियो स्टोरारो, रॉबर्ट रिचर्डसन या फिर जेरमी थॉमस। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है। फटाफट से आप भी अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए, तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन बी जो है यहाँ पर विटोरियो स्टोरारो जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर जो सबसे पहले सही आंसर दिया है वो यहाँ पर दिया है राहुल ने, और जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा। तो अगर आप देखेंगे तो जो इटालियन यहाँ पे जो सिनेमा सिनेमेटोग्राफर हैं विटोरियो स्टोरारो, इनको जो है अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है fifteenth international film festival of India के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, और क्वेश्चन है यहाँ पर which organisation has launched the Collab CAD software to provide a total engineering solution for student. तो बेसिकली यहाँ पर जो है अभी किस संगठन ने जो है कोलैब कैड सॉफ्टवेयर यहाँ पे जो है शुरू किया है ताकि जो इंजीनियरिंग यहाँ पर जो बेसिकली जो है ता, ताकि जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर पूरा इंजीनियरिंग सॉल्यूशन जो है वो दिया जा सके। तो यहाँ पर किसने किया आपको बताना है। ऑप्शन है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, सीबीएसई या फिर एचएससी या फिर both option A and B.
चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है और बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं। तो सही आंसर जो है यहाँ पर बेसिकली मैं बात करूँ तो वो यहाँ पर हो जाएगा option D, both A and B यहाँ पे सही आंसर होगा। सबसे पहले जो यहाँ पर विनय ने सही आंसर दिया है और जिन बच्चों का ऑप्शन डी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही होगा, यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर और सीबीएसई यहाँ पे शामिल है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो national informative centre and central boards of senior secondary education है, इन्होंने अभी यहाँ पर बेसिकली मिल करके जो है कोलैब कैड सॉफ्टवेयर यहाँ पे लॉन्च किया, शुरू किया है, ताकि यहाँ पर जो है basically engineering graphic curriculum facility वगैरह दिया जा सके। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 की, और क्वेश्चन है which of the following is the first theme park chain in India to secure COV safe certification by Bureau Veritas India. तो अभी बेसिकली जो ब्यूरो वेरिटास इंडिया है उनके द्वारा यहाँ पर जो है कह सकते हैं अभी जो पहला जो थीम पार्क चेन है यहाँ पर, ये आपको बताना है कि अभी इसको यहाँ पर जो सी ओ वी सेफ का सर्टिफिकेशन मिला है वो किसे मिला है। ऑप्शन है यहाँ पर चार, fun world amusement park, Lumbini garden, wonder वंडरेल वंडरला और बेंगलुरु या फिर क्यूबन पार्क। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। जो भी आपको सही आंसर लगता हो फटाफट से आप आंसर दे सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू हो चुका है। चलिए, तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पे सी जो है वंडरेला बेंगलुरु सही आंसर होगा। और सबसे पहले जो यहाँ पे सही आंसर दिया भानु ने दिया है, और जिन बच्चों का ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका भी आंसर सही है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो वंडरेला बेंगलुरु है इन्होंने जो अभी यहाँ पर कोव सेफ सर्टिफिकेशन जो यहाँ पर ब्यूरो वेरिटास इंडिया से यहाँ पे बेसिकली ले लिया है, सिक्योर कर लिया है। और ये देखेंगे अगर तो ये पहला ऐसा थीम पार्क चैन है जो कि इंडिया के अंदर बनाया गया है और उसको यहाँ पर जो है सम्मानित किया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी की, और क्वेश्चन है यहाँ पे thirty, in which of the following state a Memorial will be constructed to acknowledge the contribution of Major Bob Khathing. तो बेसिकली अभी जो है यहाँ पर जो मेजर बॉब कैट कैटलिंग कैटिंग है, है उनका यहाँ पर जो योगदान दिया गया है उनको यहाँ पर एक्नॉलेज करने के लिए मेमोरियल यानी स्मारक जो है बन, बनाया जाएगा। ऑप्शन है कहाँ पे बनेगा, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, असम या फिर त्रिपुरा। चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर बताना है फटाफट से। चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चे अभी भी अपना आंसर दे रहे हैं। सही आंसर की मैं बात कर लेता हूँ तो ऑप्शन यहाँ पर जो बी होगा अरुणाचल प्रदेश, वो यहाँ पर सही हो जाएगा। और बेसिकली अगर देखेंगे तो इसका जो आंसर है वो सबसे पहले जो दिया है वो यहाँ पर दिया है विनय ने, और जिन बच्चों का ऑप्शन बी है बिल्कुल आपका भी आंसर यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। तो अगर आप देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश की जो सरकार है, गवर्नमेंट है, उन्होंने यहाँ पर जो है मेमोरियल्स जो है वो एक्नॉलेज करने के लिए बनाया गया है। बेसिकली जो कंट्रीब्यूशन है उसको दर्शाने के लिए बेसिकली बनाया गया है मेजर बॉम कैटिंग का। और बात करते हैं यहाँ पर जो यहाँ पर ये जो है इन्होंने जो है आ, कह सकते हैं तवांग जो है उसको यहाँ पर भारत एडमिनिस्ट्रेटिव के अंदर लाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया था। अगर आप Indian army, navy, airforce, banking, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब, चाहे एमडी हो, एफकैट हो, सीडीएस हो, अगर आप उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर के साथ में। जब भी आप अनअकैडमी पर Subscription ले तो आप DRS10 code का यूज जरूर करें, आपको यहाँ पर दस परसेंट यानी टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोड को यूज़ करने पे, कोई सा भी कोर्स अगर आप लेते हैं तो। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में, आज के सेशन में इतना ही। जितने बच्चे जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो अब अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर से करें, और जितने भी आपके फ्रेंड्स के ग्रुप हैं वहाँ पे शेयर इसे ज़रूर से करें। साथ ही साथ यहाँ पर जो है अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें, ताकि आपको शाम के आठ बजे जो current अफेयर quiz में लेकर के आता हूँ वो आपसे मिस ना हो, इसलिए आप जो है यहाँ पर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में, आज के इस सेशन में इतना ही। कल हम जो है यहाँ पर फिर से मिलेंगे शाम के यहाँ पर आठ बजे, जितने भी यहाँ पर नए नए क्वेश्चन होंगे उसके साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।